जय हिंद दोस्तों, नमस्कार। तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं कि इंडियन army में ज्वाइन करने के लिए जो Documents की आवश्यकता होती है उसके बारे में, ठीक है। यानी कि अगर यदि आप भी रैली में जाना चाहते हैं, आप भी दोस्तों अगर यदि आप ये टैग पाना चाहते हैं तो आपको रैली में जाने से पहले किस किस चीज़ की Documents की आवश्यकता पड़ेगी, इस वीडियो के अंत तक आप यदि बने रहते हैं तो इस वीडियो में पूरी डिटेल में हम आपको बताने वाले हैं जो इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे दिया गया है Documents का लिस्ट, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो के अंत तक आप बने रहिएगा और अगर यदि आप अधिक वीडियो देखना चाहते हैं तो आप चैनल को subscribe कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम आपको ले करके चलते हैं इसका ऑफिशियल वेबसाइट पे, जहां पर हम आपको दिखाने वाले हैं कि इंडियन army की रैली में जाने से पहले आपको किस किस Documents की आवश्यकता पड़ती है, ठीक है। दोस्तों यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को subscribe कर लीजिएगा, पास में जो बेल आइकन बन के आएगा उसको भी आप जरूर दबा लीजिएगा ताकि कोई भी नया वीडियो जब आएगा उसको आप आराम से देख सकते हैं, जो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट रहता है, ठीक है। तो चलिए हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं इसका ऑफिशियल वेबसाइट पे जा कर के Documents का लिस्ट, ठीक है। तो दोस्तों अब हम लोग जो है इसका ऑफिशियल वेबसाइट पे पहुंच चुके हैं, ठीक है। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ज्वाइन इंडियन army, ये इसका ऑफिशियल वेबसाइट है और इसी के ऊपर जो है हम लोग यहाँ पे डिटेल में देखने वाले हैं, ठीक है। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि documents required, documents required at the rally site. आप इसको जो है बिल्कुल आराम से थोड़ा समझिएगा कि क्या-क्या Documents इसमें आपको आवश्यकता पड़ सकता है। यदि आप पूरा वीडियो देखते हैं तो ही आपको समझ में आएगा, नहीं तो बीच में आप स्किप करिएगा तो बहुत सारा कुछ हो सकता है कि आपका छूट जाएगा। सबसे पहला में यहाँ पे आता है कि एजुकेशनल सर्टिफिकेट, जो भी आप पढ़े लिखे हैं, ठीक है, उसका जो एजुकेशनल सर्टिफिकेट है या फिर marksheet issued by the recognised education board, ठीक है, सर्टिफिकेट या फिर मार्कशीट जो भी है उसको आपके पास ये होना चाहिए। दूसरा नंबर में आपको मांग रहा है कि रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट, जहाँ के आप रहने वाले हैं उसका जो अस्थायी प्रमाण पत्र जो होता है, ठीक है, विथ फोटोग्राफ, जो फोटोग्राफ के साथ आपका होना चाहिए। और ये आपका कहाँ से बना होना चाहिए, तो देखिए issued by the authorised signatory of the state government, tehsildar या फिर एसडीएम, ठीक है। तो ये तीनों में से किसी एक जगह से भी आपका रेसिडेंशियल बना हुआ है तो ये आपका काम कर लेगा। तीन नंबर में आता है कास्ट सर्टिफिकेट के बारे में। तो देखिए आप जिस भी कास्ट से संबंधित हैं वो आपका कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए with photograph to be signed by village sarpanch, और ये अब जो आपका विलेज के जो सरपंच मुखिया जो हैं उनसे साइन होना चाहिए। Except in the case of Sikh, जो यानी कि ये जो है एक्सेप्ट यानी कि इसमें ये लागू नहीं होगा जो सिख में है, जिसमें से माजबी एंड रामदासिया, ये जो है इसके लिए रिक्वायरमेंट नहीं है। Gurjar and Gorkha candidates wherein it is required to be signed by the authorised signatory of the state government, ठीक है। जो भी आप यदि गोरखा वगैरह से आते हैं तो आपके लिए भी यहाँ पे है तहसीलदार एसडीएम कैंडिडेट्स, ठीक है, यहाँ पे साइन होना चाहिए। Candidates belong to Dogra community To produce certificate with photograph issued by the tehsildar authorised government signatory. तो यहाँ पे आप समझ गए, जनरली अगर यदि आप इस दो चार कास्ट से आते हैं तो आपको यहाँ पे अलग अलग क्राइटेरिया है, नहीं तो अगर यदि आप किसी भी तरह से यदि आप यहाँ पे झारखंड, यूपी, बिहार वगैरह से हैं तो सिंपल सी बात है कि यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट जो है वो आपका जो है यहाँ पे यदि सरपंच से भी आप साइन करवा लेते हैं तो भी काम चल जाएगा, नहीं तो सेंट्रल ये state government वगैरह से जो कास्ट सर्टिफिकेट बनता है वो भी आप इसमें लगा करके काम चला सकते हैं, ठीक है। चलिए चार नंबर में आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि religion certificate issued by the authorised signatory of the state government tehsildar या फिर एसडीएम। अगर यदि आपको रिलीजन सर्टिफिकेट मांगा जाए तो यहाँ पे ये जो है गवर्नमेंट तहसीलदार या फिर एसडीएम किसी से भी आपका नियुक्त बना हुआ है तो आपका चल जाएगा। पाँच नंबर में माँगता है स्कूल कैरेक्टर सर्टिफिकेट, ठीक है, issued by the schools college principal या फिर हेडमास्टर। तो यहाँ पे देखिए कैरेक्टर सर्टिफिकेट आपको मांगा जाएगा जो स्कूल वाला होना चाहिए, जो कहाँ से होना चाहिए, स्कूल से आपका ये इशू होना चाहिए और यहाँ पे कॉलेज प्रिंसिपल हेडमास्टर के द्वारा इसमें जो है सो साइन भी होना चाहिए, ठीक है। छः नंबर में आपका जो है character certificate with photograph issued by the village sarpanch. ये तो आपका स्कूल कैरेक्टर सर्टिफिकेट मांगा जा रहा है, उसके बाद भी आपको एक कैरेक्टर सर्टिफिकेट मांगा जाएगा जो आपका विलेज सरपंच से साइन हुआ होना होना चाहिए, यानी कि इशू हुआ होना चाहिए, या फिर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन से होना चाहिए, या फिर अगर यदि आप पुलिस से कैरेक्टर सर्टिफिकेट अपने नज़दीकी थाने से यदि बना लेते हैं तो वो भी आपका काम चल जाएगा, यानी कि तीनों में से किसी एक के द्वारा बनाते हैं तो आपका काम बन जाएगा। अगर यदि आप पुलिस वाला बनाते हैं तो ये आपका क्या होना चाहिए कि छः महीना से ज़्यादा पुराना आपका नहीं होना चाहिए, यानी कि जो आपका रैली का डेट हो उस डेट से छः महीना से अधिक दिनों का ये पुराना नहीं होना चाहिए, नहीं तो आपको फिर दिक्कत हो सकता है। अगर यदि आपका आपका भी पुराना हो गया है तो आप इसको नया बनवा लें, ठीक है, आपके लिए बेटर रहेगा। सात नंबर में है unmarried certificate with photograph issued by the village sarpanch, यानी कि आपको यहाँ पे अनमैरिड सर्टिफिकेट मांगा जाएगा जो आपका विलेज सरपंच से बना हुआ होना चाहिए, या फिर district administration issued with last six month, या फिर आपका जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है वहाँ से पिछले छः महीनों के अंदर का ये बना हुआ होना चाहिए, ठीक है। If candidate is below twenty one years of age, अगर यदि आपका उम्र इक्कीस साल से कम है तो ही आपको यहाँ पे अनमेरिड सर्टिफिकेट मांगा जाएगा, ठीक है। अगला जो आपका यहाँ पे आठ नंबर में है, यहाँ पे रिलेशन सर्टिफिकेट के बारे में बताया जा रहा है कि relation certificate issued by the concerned records office applicable for only the son of serving soldiers. ये रिलेशन सर्टिफिकेट यानी कि अगर यदि कोई पुराना जो है सिपाही हैं या फिर जो सर्विसमैन हैं उनके लिए अगर यदि आपको मांगा जाए तो यहाँ पे क्या है, यानी कि उन्हीं के लिए स्पेशल मांगा जाता है जो आपका रिकॉर्ड ऑफिस से इशू हुआ होना हुआ होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे मांगा जा रहा है कि सर्विंग सोल्जर्स के जो हैं उसके लिए जो विडोज हैं या फिर जो वार विडोज हैं एंड एक्स सर्विसमैन हैं उनके लिए ये आपका रिलेशन सर्टिफिकेट मांगा जा रहा है जो आपका कंसर्न रिकॉर्ड ऑफिस के अनुसार बना हुआ होना चाहिए, ठीक है। नौ नंबर में है N C C A B C certificates. आदि अगर अगर यदि आप एन सी सी से संबंधित है तो वहाँ से आपको यदि सर्टिफिकेट मिला है तो वो भी आप लेकर के चले जाएंगे तो आपके लिए बेटर रहेगा।
उसके बाद अगर यदि आप स्पोर्ट्समैन हैं और स्पोर्ट्स से संबंध रखते हैं या फिर स्पोर्ट्स के लिए यदि जाते हैं दौड़ने के लिए, तो वहाँ पर जो है यहाँ पे चार तरह का स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट मांगा जा रहा है। पहला में है represented India at international level, ठीक है, ये आपका वैलिड रहेगा, ठीक है। उसके बाद यदि आप स्टेट को नेशनल लेवल पर प्रेजेंट करते हैं तो ये, या फिर डिस्ट्रिक्ट को नेशनल लेवल पर प्रेजेंट करते हैं तो ये, या फिर represented university team of regional team at district, district level. तो किसी भी तरह का यदि आपके पास स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट है तो ये आप यहाँ पे लेके जा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे ग्यारह नंबर पे आप देख पा रहे हैं कि कैंडिडेट्स हैविंग वो plus level computer certificate business professional programmer issued by the D O E A C C society, ठीक है। तो यदि आप सर्टिफिकेट कंप्यूटर में भी है तो वो भी आप लेकर के जा सकते हैं। उसके बाद मांगा जा रहा है कि latest passport, passport size photographs, यानी कि जो आपका फ़ोटो जो होना चाहिए वो लेटेस्ट में होना चाहिए। उसके बाद इसमें क्या होना चाहिए कि आपका जो कान है, दोनों कान, ये अच्छी तरह से इसमें दिखना चाहिए, स्पष्ट रूप से दिखना चाहिए। उसके बाद लिखता है कैंडिडेट्स मस्ट बी विजिबल, ठीक है, और यहाँ पे जो कान है अच्छी तरह से दिखना चाहिए। अगर यदि सिख में है तो आपका यहाँ पे मजहबी एंड रामदसिया के लिए must have photograph in turban और विदाउट टर्बन, ठीक है। तो यहाँ पे टर्बन के साथ और विदाउट टर्बन के साथ यदि आप सिख हैं तो भी दोनों साइज, दोनों टाइप का यहाँ पे फोटो आपके पास होना चाहिए। कभी भी देखिए आप रैली में जाते हैं तो बीस पच्चीस फोटो कम से कम लेकर के जरूर जाइएगा, क्या पता कहीं आपको ज़्यादा फोटो की आवश्यकता पड़ जाए तो उस टाइम आपको दिक्कत ना हो, ठीक है। उसके बाद लिखता है कि candy area certificate for applicable candidates to be issued by the tehsildar authorised government या फिर सिग्नेचरी, ठीक है। तो यहाँ पे तेरह को लिस्ट यहाँ पे हम लोगों ने देखा, लेकिन ये नोट में जो लिखा है इसको आप ज़रूर देख लीजिएगा, उसके बाद ही वीडियो से आप स्किप करिएगा, ये आपका इंपॉर्टेंट है नोट में, ठीक है। Documents mention mentioned at paragraph एक से लेकर के ग्यारह जो भी हम लोगों ने देखा, above are required in original along with one photocopy, ठीक है। यहाँ पे लिख रहा है कि इस, यही जो है आपका ओरिजिनल में होना चाहिए और सभी का एक एक फोटोकॉपी होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद लिखता है कि photocopy of each document duly attested. देखिए अटेस्टेड मतलब हुआ कि आपका साइन हुआ वाला होना, यानी कि साइन किया हुआ होना चाहिए, ठीक है। ड्यूली अटेस्टेड बाय, यहाँ पे यदि आप प्रिंसिपल आपके नज़दीक में है तो प्रिंसिपल से करवा लीजिए, हेडमास्टर से करवा लीजिए, या फिर कोई गजेटेड रैंक के जो ऑफिसर हैं उनसे आप अटेस्ट करवा लीजिए, ठीक है। अटेस्टेड फोटोकॉपी या फिर print out of education certificate obtained from the internet duly attested by the school principal will be accepted at the rally site for candidates whose original certificates have not been received from the concerned education board after declaration of the result or, or of, uh, candidates who have dis, uh, deposited their certificates in some other institute where they might be Undergoing some professional course. इसका कहने का मतलब साफ साफ ये हुआ कि अगर यदि आपका ओरिजिनल सर्टिफिकेट अभी तक नहीं आया है या फिर अगर यदि आपने किसी दूसरे संस्था में ओरिजिनल सर्टिफिकेट दे दिया है तो वहाँ पर जो है आपका इंटरनेट वगैरह से निकालते हैं तो वहाँ पर आपका जो प्रिंसिपल है, जो हेडमास्टर है, उसका अटेस्टेड होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो ही वो आपका वैल्यू रहेगा, उसका वैल्यूएबल रहेगा, नहीं तो आपका नहीं रहेगा, ठीक है। तो इसमें दोस्तों आप लोगों ने देखा कि क्या क्या Documents की आवश्यकता होती है, ठीक है। अगर यदि आप यहाँ पे ये भी देखना चाहते हैं कि इंडियन army कैसे बने या फिर कि इसमें दौड़ कितना होता है, उम्र सीमा कितना होता है, उसका भी वीडियो हमारे चैनल पर मिल जाएगा। आप यहाँ से सर्च मार के इसको भी देख सकते हैं, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो जो है आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि सबको यहाँ पे आसानी हो, ठीक है। तो जय हिंद दोस्तों, मिलते हैं फिर किसी दूसरे वीडियो में। तब तक देखते रहिए हमारे YouTube channel gkwithrk को। धन्यवाद।